हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले Stye के बारे में। Stye मतलब एक तरह का आ, आप कह सकते हो कि एक तरह की आँखों की बीमारी होती है। इसको आप यहाँ पे इस वक्त इस फोटो में देख सकते हो, इसी को Stye ऐसे बोलते हैं। तो Stye का प्रॉब्लम कभी ना कभी मोस्ट ऑफ द केसेस में लोगों को हुआ रहता है। तो Stye किस वजह से होता है, किस में हो सकती है, इसके कारण लक्षण क्या होते हैं, इसको किस तरह से डायग्नोस और ट्रीट करते हैं, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में आगे बात करेंगे। हमारे आंखों के आईलिड के बाहरी हिस्से के ऊपर, सरफेस के ऊपर जो एक दर्द पैदा करने वाला लाल कलर का बम्प होता है, उसी को हम Stye ऐसे बोलते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। ये Stye दिखने में आमतौर पे किसी भी पिंपल की तरह ही दिखता है और ये टेंडर होता है, मतलब अगर आप इसको हाथ लगाओगे तो ये दर्द करेगा। तो ये टेंडर होना और पिंपल की तरह दिखना एक कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है जो कि इस तरह के Stye के पेशेंट में या फिर Stye में देखे जाते हैं। Stye का प्रॉब्लम मोस्टली छोटे बच्चों में और जो ग्रोइंग एज के लड़के लड़कियां होते हैं उनमें देखा जाता है। तो ये Stye कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, लेकिन आमतौर पे पाई जाती है। इसके बाद हम बात करेंगे Stye के कारणों के बारे में, Stye किस वजह से होता है इसके बारे में। सबसे पहली बात, हमारे आईलिड्स के अंदर जो ऑयल ग्लैंड्स होती हैं उनको इन्फेक्शन होना एक बहुत ही प्रमुख कारण है जिसकी वजह से उस पेशेंट में Stye हो सकती है। ये जो आईलिड के अंदर ऑयल ग्लैंड्स होती है उनको जो इन्फेक्शन होता है वो तीन तरह के या फिर तीन तरह से हो सकता है। सबसे पहले आई लैश फॉलिकल में इन्फेक्शन हो सकता है, या फिर एपोक्राइन ग्लैंड में इन्फेक्शन हो सकता है, या फिर सेबेशियस ग्लैंड में भी इन्फेक्शन हो सकता है। तो इनमें से किसी भी तरह से किसी भी जगह पे अगर उस ऑयल ग्लैंड में इन्फेक्शन हो जाता है तो फिर उस पेशेंट में Stye की बीमारी पैदा हो जाती है। अगर हम Stye के लक्षणों या फिर सिम्टम्स की बात करें तो फिर उस पेशेंट को Stye की वजह से आंखों में कुछ चुभने जैसा सेंसेशन हमेशा महसूस होते रहता है। इसी के साथ साथ आंखों में उस पेशेंट को दर्द होना और आंखों को या Stye को हाथ लगाने के बाद उस पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा इरिटेबल होना और दर्द महसूस होना, ये भी लक्षण उस पेशेंट में देखा जाता है। आईलिड्स का सूज जाना या फिर आईलिड के अंदर सूजन आना, पेशेंट के आँखों से पानी आ जब पानी आते रहना, हमेशा पानी आना और सनलाइट को ज़्यादा समय तक फेस न कर पाना, ये भी कुछ लक्षण हैं जो कि Stye के पेशेंट में देखे जा सकते हैं। आईलिड की जो एज होती है वहाँ पर रेडनेस होना और टेंडरनेस होना और सोरनेस होना एक प्रमुख लक्षण है जो कि Stye के पेशेंट में देखा जाता है। इसके साथ साथ जैसे मैंने पहले बोला, Stye के पेशेंट में बहुत हद तक लाइट सेंसिटिविटी भी देखी जाती है। लाइट को पेशेंट फेस नहीं कर पाता, उसको उससे इरिटेशन होने लगता है, उसके पेशेंट के आंखों से पानी आने लगता है। तो ये कुछ मेन साइंस और सिम्टम्स है जो कि Stye के पेशेंट में देखे जाते हैं। इसके बाद अगर हम Stye के पेशेंट में डायग्नोसिस की बात करें तो फिर डायग्नोसिस के लिए उस पेशेंट में ठीक से मेडिकल हिस्ट्री लेना और उस पेशेंट के आंखों का ठीक से फिजिकली एग्जामिनेशन ऑब्जर्वेशन करना ही सफिशिएंट होता है डायग्नोसिस के लिए।
इस केस में Stye के डायग्नोसिस के लिए या फिर Stye के डायग्नोसिस के लिए किसी भी तरह के कोई टेस्ट की ज़रूरत नहीं होती है। एक क्लिनिकल डायग्नोसिस है जो कि हम क्लिनिक में ही कर सकते हैं। फाइनली अब हम बात करेंगे Stye के ट्रीटमेंट के बारे में। सबसे पहले तो हम जिस पेशेंट में Stye की बीमारी है उस पेशेंट को वार्म गर्म पानी में भिगो करके का-, कपड़े को आंखों के ऊपर Stye के ऊपर अप्लाई करने के लिए कह सकते हैं। इससे भी उस पेशेंट में काफ़ी हद तक आराम होता है। इसी के साथ साथ उस पेशेंट को एंटीबायोटिक क्रीम लोकल एप्लीकेशन के लिए दी जाती है। पेशेंट को काउंसिल किया जाता है ताकि वो पेशेंट अपने आंखों के ऊपर रब ना करे और Stye को स्क्वीज़ ना करे, जिसके वजह से ये बीमारी या फिर ये प्रॉब्लम और भी ज़्यादा फैल सकती है आँख में अंदर। अगर कोई पेशेंट पहले से कॉन्टैक्ट लेंसेज इस्तेमाल कर रहा है और उस पेशेंट में अगर Stye की प्रॉब्लम होती है तो फिर उस पेशेंट को कंपलसरी, अ, कुछ दिनों तक, जब तक कि ये प्रॉब्लम सही नहीं होती तब तक उस पेशेंट को अपने कॉन्टैक्ट लेंसेज वियर नहीं करने हैं। तो ये कुछ ट्रीटमेंट ऑप्शंस है या फिर ये कुछ लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है जिसकी सहायता से हम उस Stye के पेशेंट में ट्रीट कर सकते हैं। Stye को ट्रीट करने के लिए अलग-अलग पैथीज में अलग-अलग मेडिकेशंस आती हैं। एलोपैथी में एंटीबायोटिक क्रीम्स हैं, कुछ होम रेमेडीज़ भी हैं। इसके साथ साथ अगर आप होम्योपैथी की बात करें तो उसमें कुछ अलग मेडिकेशंस हैं। आयुर्वेदा में, आयुर्वेदा में भी इसके लिए कुछ अलग लेप वगैरह भी बताए गए हैं। तो ओवरऑल उस पेशेंट के प्रेफरेंस के अनुसार उस पेशेंट को ट्रीटमेंट दी जाती है कि वो किस पैथी के अनुसार ट्रीटमेंट लेना चाहता है। तो कोई भी पैथी से उपचार क्यों ना ले, हर पैथी का इंटेंशन तो एक ही होता है कि उस पेशेंट को जल्द से जल्द उसकी बीमारी से बाहर निकालना। तो this was in short about the stye. अगर आपके कुछ डाउट्स है तो you can ask me always in the comment section. मैं ट्राई करूँगा आंसर करने की, लेकिन हर बार ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। Thanks for watching this video till then, thank you very much.